मुहर्रम से ठीक पहले रावतपुर गांव के रहमत नगर मुस्लिम इलाके में रहने वाले हिंदू शख्स ने प्रताड़ित करने का आरोप लगाया है। युवक का आरोप है कि उसकी कार तोड़कर घर में पथराव करने के साथ ही अलग अलग तरह से उसे प्रताड़ित किया जा रहा है। इससे वह अपने घर से पलायन करने को मजबूर है। तो वहीं रावतपुर पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है। आपको बता दें कि रावतपुर गांव के रहमत नगर में रहने वाले मनीष शुक्ला ने बताया कि मेरा घर मुस्लिम आबादी के बीच है। 1 अगस्त की रात को घर के बाहर खड़ी कार पर पत्थर मारकर सभी शीशे तोड़ दिए गए। इससे पहले भी मेरे घर पर हमला और पथराव हो चुका है। उसके बाद भी पुलिस ने कोई कार्यवाही नहीं की। वहीं रावतपुर थाने में शुक्रवार रात उन्होंने तहरीर दी और उसमें लिखा कि अगर आरोपियों के खिलाफ कोई कार्यवाही नहीं हुई तो वह घर से पलायन करने के लिए मजबूर होंगे। वहीं एसीपी कल्याणपुर दिनेश शुक्ला ने बताया कि मनीष की तहरीर पर एफआईआर दर्ज करके जांच शुरू कर दी गई है। जांच में आरोपी सही मिलने पर प्रताड़ित करने वालों को गिरफ्तार कर उन्हें जेल भेजा जाएगा। इसके साथ ही कल्याणपुर सीओ दिनेश शुक्ला ने बताया कि मनीष के घर के आसपास कोई भी सीसीटीवी नहीं लगा है, जिससे जाँच में परेशानी आ रही है। फिर भी इलाके के लोगों से पूछताछ कर आरोपियों की तलाश की जा रही है। आपको बता दें कि पीड़ित मनीष शुक्ला ने बताया कि मेरा पूरा परिवार इतना प्रताड़ित हो चुका है कि अगर अब पुलिस कोई कार्यवाही नहीं करेगा तो मैं अपने घर व इलाके से पलायन करने के लिए मजबूर रहूंगा। Bureau report, IPN।